Khargone जिले के ग्राम ऊन में माता लक्ष्मी जी की प्राचीन मंदिर में माता का चोला परिवर्तन किया गया, जिसमें माता का नया स्वरूप निखर कर सामने आया है।
परंपरा अनुसार शुक्रवार को माता महालक्ष्मी जी का चोला परिवर्तन किया गया, जिसमें माता का नया रूप दिखाई दिया है। इस रूप में माता 6 भुजाओं वाली होकर कमल आसन पर बैठी दिखाई दे रही है। गौरतलब है कि उनका यह मंदिर अति प्राचीन होकर यहाँ माता पिंडी रूप में विराजित है तथा प्रति 100 साल में माता का संपूर्ण चोला परिवर्तन किया जाता है। इसी परंपरा के अनुसार इस वर्ष हुए चोला परिवर्तन के दौरान माता का यह स्वरूप निकल कर सामने आया है, जो इस साल नवरात्र के दौरान आकर्षण का प्रमुख केंद्र भी रहेगा। उनसे दिनेश दसौंधी की रिपोर्ट।
आज माता महालक्ष्मी जी ने एक नया स्वरूप धारण किया, इस पर क्या कहना?
माता जी का प्राचीन स्वरूप जो काफ़ी 100 वर्षों पुराना जो चोला था माता जी का, वो आज चोला उतार के और नया स्वरूप धारण किया है। जो प्राचीनकालीन माता जी का ओरिजिनल स्वरूप था वो आज दिखाई दे रहा है। काफ़ी मनमोहक स्वरूप है जिसको
इस स्वरूप में किस तरह की विशेषता देखने को मिली है?
इसमें माता जी की 6 भुजाएं देखने को मिल रही है और माता जी कमल पर विराजमान है। जो पिछले स्वरूप में एक में कमल हाथ में है, माता जी आशीर्वाद देते हुए हैं, धन वर्षा करते हुए एक हाथ दिख रहा है, एक हाथ में उनके भाला और चक्र है और एक में कलश है। तो काफ़ी मनमोहक स्वरूप दिख रहा है माता जी का, जो देखने लायक है।
आज माता महालक्ष्मी जी का जन्मदिन भी, इस पर आप क्या माता जी को किस तरह का जन्मदिन?
माता जी महालक्ष्मी जी के जन्मदिन के अवसर पर ये नया स्वरूप निकल के आया है हमको देखने के लिए। हमारा सौभाग्य है कि जो हमको देखने को मिल रहा है।
माता जी ने चोला आवरण किया है, नया रूप माता जी का हुआ है, इस पर क्या कहें?
जय माता दी। आज भक्तों के सामने नया स्वरूप है माता जी का, लेकिन इसके पहले जो चोला था सिंदूर का चढ़ा हुआ वो काफ़ी परतों में चढ़ गया था, जिस कारण से स्पष्ट माता जी की मूर्ति नहीं दिखाई दे रही थी। जो आज माता जी का चोला स्वतः छूटने से यह पूर्ण स्वरूप, मूल मूर्ति का स्वरूप सभी भक्तों को देखने के और दर्शन के लिए नजर आया है।
तो क्या क्या धार्मिक आयोजन किए गए?
चोला वर्ण की क्रिया में 8 दिवस का समय लगा है, जिसके चलते सबसे प्रथम अभिषेक माता जी का किया गया। उसके पश्चात में मंत्रोच्चारण, पाठ उच्चारण का अनुष्ठान चला। उसके पश्चात हवन की पूर्णाहुति करके उसके पश्चात आज 9वें दिवस को माता जी के दर्शन के लिए पट खोल दिए गए हैं।
क्या नाम है आपका?
पुजारी नरेंद्र कुमार पंडित।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।